Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे ALP रिक्रूटमेंट 2024 के बारे में। ALP की Exam Date क्या है, आपके पास CBT 1 की और CBT 2 की तैयारी करने के लिए कितना समय है, और साथ ही यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशंस को लेकर जो अभी यूट्यूब पर बहुत बड़ा कंफ्यूजन बना हुआ है उसको मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगा। यहाँ पर दो तरह के कंफ्यूजन है। पहला तो नंबर ऑफ एप्लीकेशंस को लेकर ही है, बहुत ही मिसमैच डाटा यहाँ पर जो है शो हो रहा है। कहीं पे 9 लाख बताए जा रहे हैं तो कहीं पे 2 लाख बताए जा रहे हैं। तो ये डाउट आपका RTI के माध्यम से क्लियर हो जाएगा। साथ ही यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ रहा है क्या वो कैटेगरी वाइज आ रहा है या फिर ओवरऑल आ रहा है। तो इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे, बिना स्किप के वीडियो को एंड तक जरूर देखें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।
दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ALP Exam के CBT 1 की तैयारी करने के लिए बेस्ट बुक की, जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है। अगर आप स्टेज 1 की बेहतर तैयारी करना चाहते हैं तो आप चक्षु प्रकाशन की स्टडी गाइड ले सकते हैं। इसमें आपको मैथमेटिक्स, जनरल साइंस, रीजनिंग और करंट अफेयर देखने को मिल जाता है। 2500 से ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन, साथ में 2 सॉल्व पेपर भी आपको मिल जाते हैं। अगर आप लोग चाहें तो आप इन बुक्स का COMBO PACK भी परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपको असिस्टेंट लोको पायलट की स्टडी गाइड, साथ में प्रैक्टिस बुक और उसके अलावा रीजनिंग, मैथमेटिक्स और सामान्य अध्ययन की चैप्टर वाइज बुक भी देखने को मिल जाती है, जिसमें 6000 से ज़्यादा एमसीक्यू आपको मिल जाते हैं। सभी के सॉल्यूशंस भी अवेलेबल हैं। इनको परचेज करने का डायरेक्ट लिंक DESCRIPTION में है, या फिर आप चाहें तो नज़दीकी बुक स्टोर से भी इनको परचेज कर सकते हैं।
तो देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ALP Exam Date के बारे में, यानी कि आपके पास जो है ALP की तैयारी करने के लिए कितना टाइम शेष है। और यहाँ पर आपको बताया कि RAILWAY ने एक टेंटेटिव शेड्यूल पहले ही जारी किया था, जिसके सेकंड पॉइंट में इन्होंने बोला था कि CBT 1 का जो Exam है वो हम जून और अगस्त के बीच में लेंगे। तो देखो, यहाँ पर जो जून और अगस्त है ये बहुत सोच समझ के टाइम रखा गया है। कुछ लोग कह रहे हैं कि बीच में इलेक्शन है, ये टाइम पे Exam नहीं होगा, तो ऐसे भ्रम में आप लोग ना रहें, क्योंकि ये इलेक्शन की डेट्स को देखकर ही टाइम रखा गया है। अब देखो, मैं आपको यहाँ पर वेरीफाई भी करा देता हूँ। जो लास्ट फेज है इलेक्शन का वो मई 19 को है, और उसके बाद आप मान लीजिए मई यानी कि जून के स्टार्टिंग वगैरह में इनका रिजल्ट वगैरह अनाउंस हो जाएगा। और इसी को देखते हुए यहाँ पर जो डेट दी गई है वो आपका जून और अगस्त के बीच में दी गई है, यानी कि मान लीजिए कि जून 15 के बाद आपका Exam स्टार्ट होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और फिर ये आपका जो है अगस्त तक इन्होंने बोला कि Exam चलेगा, क्योंकि बहुत सारे एप्लीकेशंस आएंगे और उसके आधार पर यहाँ पर इन्होंने बताया है कि जून जुलाई अगस्त तक आपका ये Exam चलने वाला है। तो यहाँ पर आप मान के चलिए कि जून 15 के आसपास आपका Exam स्टार्ट होगा, तो उस हिसाब से आपके पास कितने दिन है तैयारी के लिए। तो देखो, अभी आपके 19 फरवरी तक तो फॉर्म भरे जाने हैं, तो मार्च से अगर हम स्टार्ट करते हैं तो मार्च के 31 दिन पूरे आपके पास हैं, उसके बाद अप्रैल के 30 दिन हैं, उसके बाद आपके पास जो है मई के 31 दिन हैं, और जून के आप मान लीजिए कि आपके पास 15 दिन हैं, क्योंकि यहाँ पर 15 जून के आसपास आपका Exam स्टार्ट हो सकता है। और इन सभी को जब आप जोड़ देंगे तो 107 दिन आपके पास हैं CBT 1 की तैयारी करने के लिए। लेकिन एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, इन 107 दिनों में जो है आपको CBT 1 के साथ साथ CBT 2 की भी तैयारी करनी होगी, क्योंकि CBT 2 के लिए ज़्यादा टाइम यहाँ पर नहीं दिया गया है। देखो, जैसे इन्होंने कहा कि भाई अगस्त तक तो ये लोग CBT 1 ही लेंगे, उसके बाद इन्होंने कहा कि जो CBT 2 Exam है वो डायरेक्ट ये लोग सितंबर में लेने वाले हैं। तो आप मान लीजिए कि अगस्त की अगर 15 तारीख तक या 20 तारीख तक Exam खत्म होता है तो उसके बाद सितंबर में Exam स्टार्ट होगा, यानी कि 15 से 20 दिन का ही बीच में आपके पास समय है सीबीटी टू की तैयारी करने के लिए। तो मेरा कहना यह है कि जो 107 दिन आपको ये बिल्कुल क्लियर मिल रहे हैं, इन्हीं में आप लोग सीबीटी वन और सीबीटी टू की तैयारी करें। बाकी अगर बात करते हैं साइको की, तो यहाँ पर जो साइको टेस्ट है ये नवंबर में इन्होंने बोला है, तो इसके लिए तो आपको अच्छा खासा टाइम मिल जाएगा। मान लो कि यहाँ पर पूरा अक्टूबर आपको मिलने वाला है, यानी कि तीस दिन आपको मिलने वाले हैं, जो कि सीबीएटी की तैयारी करने के लिए सफिशियंट हैं। अगर आप पटना भी जाते हो तैयारी करने या फिर दिल्ली जाते हो, ये दो जगह पर ही यहाँ पर साइको की तैयारी कराई जाती है। वैसे तो ऑनलाइन भी हो जाएगी इस बार, बाकी अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हो तो एक महीना आपके लिए सफिशिएंट है इसकी तैयारी करने के लिए। तो ये यहाँ पर पूरा शेड्यूल मैंने आपको समझाया है कितने दिन आपके पास है। और एक अगर फ्रेशर स्टूडेंट भी है जिसकी तैयारी बिल्कुल यहाँ पर आप कह सकते हैं कि बेस लेवल पर है, बेस से वो स्टार्ट कर रहा है, तो वो भी 107 दिनों में अच्छी तैयारी कर सकता है। लेकिन इस बार आपको ध्यान रखना है कि कंपटीशन लेवल बहुत अच्छा रहेगा, इसलिए आपको तैयारी बहुत बढ़िया करनी होगी। अब अब उसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशन के बारे में। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो डाटा स्टूडेंट के द्वारा बताया जा रहा है उसमें कुछ डाटा एडिटेड भी था। कल मैंने वीडियो भी बनाया था, लेकिन बाद में मुझे पता लगा कि वो डाटा थोड़ा सा एडिटेड था, इसलिए मैंने वीडियो को डिलीट कर दिया, क्योंकि आप तक सही इन्फॉर्मेशन पहुँचाना ही हमारे चैनल का काम है। अभी यहाँ पर हो क्या रहा है कि सभी चैनल्स अपना जो डाटा है वो दिखा रहे हैं, कोई चौदह लाख बता रहा है बिलासपुर में, कोई नौ लाख बता रहा है। तो इसका केवल एक ही सॉल्यूशन है कि लास्ट डेट के बाद एक RTI लगाई जाए और उस RTI के माध्यम से जो है एग्जैक्ट डाटा निकाल के आपको दिया जाए। तो जैसे ही यहाँ पर उन्नीस तारीख आ जाएगी, मैं एक RTI लगा के और उसके अनुसार जो भी डाटा RAILWAY की तरफ से आएगा वो आपको दिखा दूंगा। तो यहाँ पर आप लोग ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, ज़्यादा वीडियोज़ ना देखें, जहाँ से आपको फॉर्म भरना है, जहाँ से आपको सुटेबल लगे वहाँ से आप लोग फॉर्म भर लीजिए। दूसरा यहाँ पर डाउट ये भी आ रहा था कि जो रजिस्ट्रेशन नंबर है क्या वो कैटेगरी वाइज है या फिर ओवरऑल है। जैसा कि मैंने कल मॉर्निंग में वीडियो बनाया था, मैंने आपको ये बात बोली थी कि ये चीज़ें थोड़ी सी कंफर्म नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं पूरी श्योरिटी के साथ कि जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपका ओवरऑल ही निकल रहा है। कुछ लोग कह रहे थे कि कैटेगरी वाइज रजिस्ट्रेशन नंबर आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है, ओवरऑल रजिस्ट्रेशन नंबर आ रहा है। बाकी एग्जैक्ट डाटा जो है RTI के माध्यम से आपको मिलेगा। आप चाहे एक हज़ार के बजाय दो हज़ार वीडियोज़ देख लीजिए, कहीं पर भी आपको एग्जैक्ट डाटा नहीं मिलेगा। तो आपको तीन से चार दिन का वेट करना है। जिसने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है वो किसी भी आरआरबी से अपने अकॉर्डिंग कंडीशन के अकॉर्डिंग देखकर फॉर्म जरूर भर लें, क्योंकि लास्ट डेट आने वाली है, उससे पहले आप फॉर्म भर लीजिए। और जैसे ही RTI का डाटा मेरे पास आएगा मैं आपको जो है दिखा दूंगा। बाकी आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।